धन का लूब मिदास अपने तहखाने में बैठा अशर्फियां गिन रहा था कि अचानक कहीं से एक अजनबी उसके सामने आकर खड़ा हो गया मिदास बहुत बुरी तरह घबरा गया यह वेक्ति आया कहा से मिदास सोचने लगा मिदास को हैरान देखकर अजनबी ने कहा जरोमत मिदास मैं देवता हूँ लक्षमी का पुत्र हूँ तुम बहुत समय से लक्षमी की पूजा कर रहे हो इसलिए मैं तुमसे बहुत प्रसन हूँ मांगो क्या मांगते हो मैं तुम हरी इच्छा पूर्ण करूंगा मिदास के खुशी का क्या कहना वह सोचने लगा क्या मांगो अचानक उ ऐसी शक्ति देवता से मांग ले कि जिस चीज को वह चुए वह सोने में बदल जाए तो वह दुनिया का सबसे धनवान व्यक्ति बन सकता है। मिदास ने अपना हाथ पलंग पर रखा फौरन पलंग सोने का हो गया मिदास खुशी से नाचने लगा कितने विचेतर शक्ती मिली थी उसे मिदास दोड़ता हुआ बाग में गया पेडों को छुआ तो पेड सोने के बन गए फूलों को छुआ तो वे भी सोने के फूल बन गए खाने का समय हुआ और मिदास भोजन करने बैठा किन्तु यह क्या उसके छूते ही रोटी सोने की बन गई मिदास ने जल्दी से दूसरी रोटी उठाई और एक टुकड़ा मुग में डाला रोटी गर्म थी एकदम गर्म सोने का जला बन गई और मिदास का मुग चल गया अब राजा परिशान हो गया खाना कैसे खाए भूख के मारे बुरा हाल था तभी उसकी बेटी रोटी हुई उसके पास आई पिदाजी मेरे फूलों को पता नहीं क्या हुआ आकर देखो फूलों को बदला हुआ देखकर वह भी दुखी थी राजा ने आगे बढ़कर उसे गोध में लेना चाहा किन्तु उसके चूते ही उसकी बेटी एक सोने का बुथ बन गई मिदास चीक उठा उसकी आँखों से आंसु बहने लगे उसकी बेटी ना बोलती थी ना चलती थी और ना हसती थी उसकी विचित्र शक्ती उसके लिए बहुत ही कष्ट दायक सिद्ध हुई ऐसी दोलत को लेकर रह क्या करेगा मिदास फूट फूट कर रोने लगा सायकाल को मिदास को फिर उस देवता के दर्शन होए देवता ने कहा मिदास खुश हो नहीं महराज बहरोता हुआ देवता के चर्णों से लिपट कया मुझे माफ कर दो भगवान अपनी दी हुई शक और कहा तुम जिस चीज पर भी इसे छिड़कोगे वह वापस अपनी पुरानी अवस्था में आ जाएगी मिदास ने घड़ा ले लिया और सब चीजों पर घड़े का पाने डालने लगा उसकी बेटी भाग कर उसकी गले से लिपट गई बाग के फूल अब फिर पहले की ही तरहां सुन्दर लग रहे थे विदास ने फिर कभी धन का लोब नहीं किया